मिस्मिल्लाइरेमान इरहीम, असलालेकुम, कैसे हैं आप लो, आज हम बनाएंगे साबुदाना नमकी, क्विक, इजी और सिंपल तेरिके से, तो चलिए, बनाना स्टार्ट करते हैं रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है, आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल के बटन को दबाना ना भूले, जिससे मेरे आने वाली नहीं नहीं रेसिपी की नोटिफिकिशन आपको मिलती रहेगी, तो चलिए, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं एक बाल ले ले लेंगे, बाल में पानी डाल देंगे इसके अदर हम और अलू को डाइरेक्ट ग्रेट करेंगे aymaa ग्रेटर में जो मोटा वाला छीड घटा करेंगे sounds कि इसी तरीके से हम आलो को ग्रेट कर लेड़ा है अब मेंसे दो इथीन पानी जिससे आलो में का साथ निकल जाएगा तो यहाँ पर मैंने इसे एक बार धो कर छान लिया है इसे हम दो बार और धो लेंगे इस तरीके से धोने से आलू फ्राइ करने के बाद अच्छे से क्रिस्पी रहेंगे नरम नहीं पड़ेंगे इसे इसी तरीके से आप दो या तीन बार जरूर धो लें यहां पर दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइट शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले यहां पर मैंने आलू को फाइनली एक बार और अच्छे से धो लिया है इसके अंदर का सारा स्टाश निकल गया है इसका भी पानी हम हटा देंगे यहां पर हमने इसे पूरी तरीके से अच्छे से छान लिया है इसका सारा पानी निकल गया है और अब हम इसे पूरी तरीके से ड्राइ करेंगे एक कीचन टाल या नैपकी नाप ले ले और इसके उपर इसको फैला दें यहां पर मैंने एक साफ टावल ले लिया है अब तरह में ऑच्छे से आप इसे सुकाए और पाश मिनटी के लिए हम इसे के उपर फैला देगे जिसे ये अच्छे से ड्राइ और जाएंगे 10 मिनटी के लिए आप इसे इसी तरीके से फैला कर छोड़ें यहाँ पर हमने कड़ाई में आईल को पहले से ही गरम कर लिया है आईल अच्छे से गरम हो गया है सबसे पहले हम इसमें मुंगफली डाल के फ्राइ करेंगे यहाँ पर मैंने हाप कॉप मुंगफली ले ली है आप कम ज्यादा कर सकते हैं मुंफली को हम अच्छे से Fry कर लेगे यहाँ पर मुंफली हमारी Fry हो गई है और अब हम इसे एक प्लेट में पेपर के ऊपर इस तरीके से निकाल लेगे आप चाहे तो इसके अंदर काजू और किसमी भी Fry कर सकते है यहाँ पर मैंने 8-10 करी पत्ता और 3 हरी मिर्च ले ली है इसे भी हम fry कर लेंगे मिर्च और करी पत्ता हमारा हो गया है fry इसे भी सेम प्लेट में हम निकाल लेंगे यहाँ पर मैंने 1 कप साबुदाना ले लिया है यह पॉपकर्ण साबुदाना है आईल को अच्छे से गरम हो जाने देंगे आईल अच्छे से गरम हो जाए तब साबुदाना को आप फ्राइ करें यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा डाल का फ्राइ करेंगे मीडियम फ्लेम पर हम इसे चलाते हुए अच्छे से फ्राइ करेंगे इसके क्रिस्पी होने तक पर हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक घ्राइक करेंगे अलू भी हमारे इसमें अच्छे से भाइ हो गए है अब हम इसे कि यह दाल सकते हैं मिक्सिंग बॉल और फ्राइ किये हुए साबू दाना इसमें डाल देंगे और इसमें हम मिक्स कर देंगे नमक यहाप मैंने हाफ टीजपून नमक लिया है आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं एक टीजपून पाउडर शुगर इन सब को हमाचे से मिक्स कर लेंगे आप अपने इस साब से इसमें कोई भी फ्लेवर आट कर सकते हैं क्रिस्पी साबू दाना नमकीन हमारा बनकर तयार है साबू दाना नमकीन हमारा सर्व करने के लिए तयार है साबू दाना नमकीन हमारा बनकर तयार है आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज